Hello everyone, welcome back to Ssc mathon Compound interest का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। Certain amount of money earns rupees 540 as simple interest in 3 years. If it earnss a compound interest of 376.20 at the same rate of interest in 2 years, find the amount. ध्यान से देखना, certain amount of money earns 540 as simple interest तीन ईयर, तीन साल में कितना Simple Interest मिल रहा है? तीन साल में 540 मिल रहा है। तो दो साल का Simple Interest हिसाब कर लेते हैं, ठीक है। दो साल का Simple Interest कितना हो जाएगा सर? दो साल का Simple Interest हो जाता है टू टू ज़ार फोर, अच्छा तीन से काटते हैं, तीन एकम तीन, चार पाँच तीन आठ चौबीस, तो अठारह इंटू दो मतलब तीन सौ साठ रुपये। अब ध्यान से देखो, हमने आपको क्या सिखाया था, C I equals to S I into one plus R upon two hundred, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या मिल जाता है सर, रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा, आर मिल जाएगा। सी आई कितना है, दो साल का था तीन सौ छिहत्तर, three seventy six point two zero, ये आ one plus R upon two hundred ही लिख लेते हैं, अपॉन नीचे कितना दिया हुआ है सर, तीन सौ साठ दिया हुआ है। देखो ये भैया और भी आसान होता है, ये तीन सौ साठ के ऊपर सेवेंटी सिक्स, यहाँ पे सोलह रुपये लग रहा है, तो यहाँ से भी आर निकल सकते थे, ठीक है। बहुत ही आसान सा सवाल था, तो यहाँ से अप्लाई कर लेते तो आर अपॉन टू हंड्रेड कितना हो जाएगा sir, R upon two hundred आ जाता है आपका, यहाँ से सोलह पॉइंट टू जीरो अपॉन तीन सौ साठ, एक माइनस कर दिया ना वहाँ से, तो पॉइंट हटाते तो नीचे कितना आ जाएगा सर, सौ आ जाएगा। तो आर इक्वल्स टू कितना आता है, वहाँ पे दो सौ कर लेते गुना, तो सौ दूना दो सौ, यहाँ से कितना आता है जीरो जीरो कट गया, तो छत्तीस से कितना होता है छः छः के छत्तीस, छः दूना बारह, छः सात बयालीस, तो तीन दूना छः, तीन नौ सत्ताईस, दो दो कट गया, तो नौ आ रहा है, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट नौ आ गया। अब देखो सर एक सौ अस्सी दो एक साल का इंटरेस्ट आता है, एक साल का इंटरेस्ट आता है एक सौ अस्सी रुपये, कितना प्रतिशत के हिसाब से, नौ परसेंट के हिसाब से। तो अमाउंट कितना है, किसी का नौ परसेंट बराबर एक सौ अस्सी, तो नीचे नौ ऊपर सौ गुना कर देते तो अमाउंट मिल जाएगा, या फिर प्रिंसिपल मिल जाएगा बोल सकते हो। तो बीस मतलब कितना आता है, दो हज़ार आ गया आंसर, ठीक है। खाली स्टेप फॉलो करो, आपका क्वेश्चन बन जाएगा। ओके सर, जो चैनल पर नहीं है क्या करना है, सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को दबा देना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.